नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले हर दिन तेजी से कम होते जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के ओर से आई रिपोर्ट के अनुसार बिहार में लगातार पाँचवें दिन कोरोना संक्रमण के नए मामले में कमी आई है। बीते अगर 24 घंटे की बात की जाए तो बिहार में बीते 24 घंटे में कुल एक सौ पैंसठ नए संक्रमित मिले, जबकि 330 लोग स्वस्थ भी हुए हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि बिहार में 6 जुलाई से शिक्षण संस्थाएँ खोलने पर विचार किया जा रहा है। लॉकडाउन के बाद अब डीजल पेट्रोल की बड़ी कीमतों ने आम लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। छः महीनों में ट्रकों के किराए में 25 से 30 प्रतिशत की बढ़ोतरी से खाद्य समेत अन्य सामग्रियों के दाम आसमान छूने लगे। महँगाई के चलते दाल, प्याज, आलू और खाद्य तेल की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। इसके अलावा बस, ऑटो और अन्य सवारी गाड़ियों का किराया भी तेजी से बढ़ रहा है। बिहार में सरकार गिराने और बनाने को लेकर रोज नेताओं के बयान लगातार सामने आ रहे हैं। हालाँकि सत्ताधारी पार्टियों का कहना है कि सरकार को कोई खतरा नहीं है। इस बीच कांग्रेस के महासचिव तारिक अनवर ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि सरकार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कब तक अपमान सहेंगे? फिलहाल बिहार सरकार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, जिस वजह से सरकार कभी भी गिर सकती है। इस दावे के बाद बिहार की राजनीति में एक बार फिर से भूचाल आने के आसार दिख रहे हैं। हालाँकि कांग्रेस नेता तारिक अनवर के इस बयान पर सत्ता पक्ष से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। कांग्रेस नेता तारिक अनवर से पहले भी कई कांग्रेसी नेताओं ने सरकार गिराने की भविष्यवाणी कर चुके हैं। इधर दो फाड़ हो चुकी लोक जनशक्ति पार्टी में सियासी घमासान मचा है, तो उधर चिराग पासवान ने अचानक गुजरात जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी नेता से मुलाकात की है। इस मुलाकात के सियासी मायने तलाशे जा रहे हैं। हालाँकि चिराग ने इसे निजी बताया है। खास बात यह है कि एलजेपी के संकट के दौर में भारतीय जनता पार्टी की चुप्पी से आहत चिराग ने हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर कहा था कि उम्मीद है कि राम अपने हनुमान का वध होता नहीं देखेंगे।